Hello guys welcome back to my channel और आज हम लोग जा रहे हैं रूरल फार्म। वैसे तो हमारा सारा दिन ऑफिस या घर में ही जाता है और घर में भी पूरे टाइम एसी होते हैं तो हमने सोचा क्यों ना हमें थोड़ा सा आउटडोर में भी टाइम स्पेंड करना चाहिए। और ये हमारी सारी पैकिंग हो चुकी है, इसमें मैंने कुछ फ्रूट्स, अपनी बुक्स, पानी की बॉटल और ये कटर भी रखा है। वैसे तो हमारा चेक इन टाइम एक बजे का था, बट हमें ढाई बज गया था यहाँ पे निकलते निकलते, क्योंकि हम काफ़ी लेट हो गए। और जैसे ही हम लोग निकले, बारिश, आंधी सब कुछ आना शुरू हो गया था। वेदर इतना अच्छा हो गया था ना कि बस बहुत मज़ा आने वाला था। और फाइनली हम लोग पहुँच गए थे फार्म अपनी डेस्टिनेशन पे। मुझे तो यहाँ एंट्री करते ही एक अलग ही वाइब फील हो रही थी और फिर मुझे दिखा ये कैमल, इसको देख के तो मैं और भी ज़्यादा एक्साइटेड हो गई थी। और ये भैया ने हमारा सामान हमारे रूम में शिफ्ट करा दिया था। ये दिखने में बाहर से इतना सुंदर था ना कि मेरा बस अंदर जाने का मन हो रहा था। मैं बहुत एक्साइटेड थी कि यह अंदर से कैसा होगा। और फाइनली चलो चल के देखते हैं। जाते ही सबसे पहले हमें मिला ये वेलकम ड्रिंक और इसको भी पी के देखते हैं। ओहो <laughs> ये प्रिंस को अच्छा नहीं लगा, बट ये इतना भी बुरा नहीं था जितना उनका रिएक्शन था। बट हाँ, ये कुछ अलग सा था, समझ नहीं आ रहा था था क्या, आम पन्ना जैसा फील हो रहा था, बट टेस्ट में बिल्कुल वैसा तो नहीं था, ठीक ठीक ही था। और ये था फाइनली हमारा रूम। गाइस ये बहुत ज़्यादा प्यारा था, मैं आपको सच बता रही हूँ। यहाँ की ना एक अलग ही वाइब थी। और ये यहाँ का था वॉशरूम, इनका वॉशरूम भी इन्होंने उसी कॉन्सेप्ट पे बनाया है और ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा था, स्पेसियस भी था। मुझे तो यहाँ पे आके बहुत अच्छा लग रहा था। ये वॉशरूम पूरा मड का बना हुआ था और इनका जो कॉटेज था वो भी मड का ही बना हुआ था। वो क्या होता है ना, हम सेम जगह पे रह रहे होते हैं, बोर हो जाते हैं, तो कुछ चेंज चाहिए होता है। और यहाँ आके सबसे पहले मैंने फ्रूट्स कट किए क्योंकि मुझे अभी लंच करना नहीं था और मुझे भूख लगी थी। और उसके बाद हम लोग फाइनली पूल के लिए रेडी होके निकल गए, क्योंकि वेदर इतना अच्छा हो रहा था ना, तो हमने सोचा क्यों ना सबसे पहले हम पूल में ही चलते हैं। और गाइज़ ये देखो, यहाँ की कुछ अलग ही वाइब थी, इतना सारा ग्रीन एरिया और खुली हवा, खुला आसमान, मतलब बहुत मज़ा आ रहा था। हम लोगों ने पूल में बहुत मस्ती की। साथ के साथ मुझे डर भी लग रहा था कहीं मेरा फ़ोन भी इसमें डुबकी ना मार दे, बट कोई नहीं, मुझे ये मेमोरीज़ कैप्चर करनी थी और मैंने काफ़ी सारी मेमोरीज़ कैप्चर की हैं। एक तो वेदर इतना प्यारा हो रहा था, ऊपर से यहाँ पे म्यूज़िक भी चल रहा था, तो हमने ये बॉल, ये जो भी है बलून ले लिया और हम इसे खेलने लगे। इसे बड़ा मज़ा आ रहा था खेलने में। और काफ़ी सारे लोग और भी थे जो ग्रुप में यहाँ पे आए हुए थे, वो लोग भी हमारे साथ बाद में खेलने लगे, बट मैंने उसको कैप्चर नहीं किया। इतनी देर पानी में रहने के बाद हमें लगने लगी थी भूख और हमने पहले ऑर्डर किया यहाँ पे चिली पनीर। सोचा पता नहीं देखेंगे कैसा है, अगर अच्छा लगा तो कुछ और भी ऑर्डर करेंगे। और यहाँ की सबसे अच्छी चीज़ ये थी कि हमने पूल साइड ही ऑर्डर कर लिया था और वो यहीं दे गया था। खाने पीने के बाद हम वापस अपने पूल में चले गए और सब कुछ यहाँ का इतना अच्छा था तो हमने बाद में ऑर्डर किया चिली चिकन विद चाय और ये था पनीर रोल जो कि मुझे खाना था। खाने के साथ साथ यहाँ का व्यू इतना प्यारा आ रहा था ना, मुझे ऐसा फील हो रहा था कि जैसे कि मैं किसी गांव की छत में बैठी हूँ, एकदम खुली हवा में, खुले आसमान में, और एक अच्छे व्यू के साथ मैं अपना मील एंजॉय कर रही थी। प्रिंस ने यहाँ पे चिली चिकन ऑर्डर किया था और वो बोल रहे थे वो बहुत ही ज़्यादा यमी था।
और गाइज़ ये देखो, इतना प्यारा क्लियर स्काई था ना, बड़ा मज़ा आ रहा था इसको देखने में। अंधेरा होते ही जैसे ही इन्होंने पूल साइड की सारी लाइट्स ऑन की, साथ में ये फाउंटेन भी ऑन कर दिया और फिर तो गाइज़ यहाँ पे इतना मज़ा आने लगा। और ये देखो मिकी माउस, बच्चों का भी उन्होंने पूरा ध्यान दिया था। अब यहाँ इतने सारे छोटे छोटे बच्चे फैमिली के साथ आए हुए थे तो ध्यान तो देना ही पड़ता। और एक ये, बस अब समझ गए ना आप। ये इतना बड़ा इंसान कौन सा बच्चों से कम है जो पूल से निकल निकल नाम ही नहीं ले रहा था। और यहाँ पे देखो सारे फ्रेंड्स मिलकर डांस करते हैं। और ये देखो किटी, ये हमारे पास जब भी हम खाना खा रहे थे ना तो हमारे पास आ रही थी। सब लोग अपने नाचने और गाने में इतना बिजी थे कि इस किटी को भी समझ आ गया था कि कोई मुझ पर ध्यान नहीं देने वाला, तो ये प्रिंस के पास ही आ रही थी क्योंकि वो उसको खाना खिला रहे थे। How sweet, देखा कितना अच्छा लड़का है ये, अपना सारा चिकन तो इस किटी को ही खिला दिया बार बार निकाल निकाल के। और ये किटी भी ना जाने का नाम ही नहीं ले रही थी। मैंने इसको बाद में भगाने की कोशिश भी की बट नहीं जा रही थी वो, क्योंकि उसको चिकन जो खाने को मिल रहा था वो भी चिली चिकन विद स्पाइसेस के साथ। मैं ऊपर से खड़े होकर पूरे फार्म का व्यू कैप्चर कर रही थी। फिर मैंने देखा कि हमारा रूम दिख रहा है और वो इतना प्यारा दिख रहा था गाइस बाहर से। ये देखो फाइनली हम वापस अपने रूम में आए और हमने चेंज किया। हम लोग निकल गए थे बाहर, सोचा थोड़ा सा फार्म का व्यू देख के आते हैं और क्या क्या है यहाँ पे। तो सबसे पहले मुझे दिखाई झूला और बच्चों की तरह मैं झूलने लगी। अब क्या करें, ऐसी चीज़ें देख के हम लड़कियों का दिल तो आ ही जाता है। उसके बाद हमने कोल्ड कॉफ़ी ऑर्डर की, ये थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग थी बट मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी है। उसके बाद ये देखो गाइस, मैं चारपाई पे ऐसे लेट गई यहाँ पे जैसे ये मेरा घर है और मैं अपने गाँव में छत पे जाके लेट गई हूँ। बड़ा मज़ा आ रहा था। उसके बाद डिनर का टाइम हो रहा था, हमने बहुत ही सिंपल सी दाल ऑर्डर की। ये मैंने अपने डिनर के लिए भी एक अच्छी सी लोकेशन ढूंढ ली थी और मैंने सोचा था हम लोग रात को डिनर यहीं पे बैठ के करेंगे। ये बहुत ही प्यारी थी। ये देखो ये लड़का काम करते हुए कितना अच्छा लग रहा है। हाय, ये कभी काम क्यों नहीं करता है। डिनर फिनिश होने से पहले ही किटी ने हमें वापस से ढूंढ लिया। इसको पता था कि हम डिनर करने वाले हैं और ये फिर से आ गई। अब जब इतना कुछ खा लिया था तो पचाना भी तो ज़रूरी था, तो उसके लिए भी मैंने एक अच्छी सी लोकेशन ढूंढ ली थी और हम यहाँ पे वॉक कर रहे थे। यहाँ पे बैठ के हम बातें कर रहे थे कि नेक्स्ट टाइम हम जब भी अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर आएंगे और जब आएंगे तो हम यहाँ पे बैठ के बहुत सारी गप्पे मारेंगे। रात काफ़ी हो गई थी और पूल में इतना डूब डूब के हम थक भी गए थे, तो अब हम चले सोने। तो आज के लिए बस इतना ही। गुड नाइट, बाय। हेलो जी, गुड मॉर्निंग। तो यहाँ पे मैं कर रही थी प्रेयर सुबह उठ के। और आज हमारा फार्म में दूसरा दिन था और मैंने जैसे ही कर्टन हटाया तो मुझे दिख ही रहा था कि धूप बहुत तेज़ है, तो सोचा बाहर जाके देखते हैं। और गाइज़ यहाँ पे सुबह के आठ बज रहे हैं और यहाँ पे धूप इतनी ज़्यादा तेज़ हो रही थी ना, बहुत ज़्यादा गर्मी फील हो रही थी। जितनी स्पीड के साथ मैं रूम से बाहर आई थी उसी स्पीड के साथ मैं रूम के अंदर चली गई। अब मुझे फाइनली समझ आया कल का तो हमारा लकी डे था जो वेदर इतना अच्छा हो गया। और यहाँ पे मैं प्रिंस को बार बार उठाने की कोशिश कर रही थी और ये उन्हीं बच्चों की तरह जो सुबह उठने में इतने नखरे करते हैं और ये उठ ही नहीं रहते। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं अपनी पैकिंग कर लेती हूँ जल्दी से। जब भी हम लोग कहीं जा रहे होते हैं या कहीं से आ रहे होते हैं तो इतनी जल्दबाजी में पैकिंग कर रहे होते हैं ना कि मेरा कुछ ना कुछ हमेशा कहीं ना कहीं छूट ही जाता है। तो इस बार ऐसा नहीं होगा। और ये मैं कटर क्यों लाई थी अब आपको समझ आ जाएगा। फाइनली गाइज मैं इसलिए लेके आई थी, मैंने यहाँ से बहुत सारी कटिंग्स ले ली और मैं अपने घर पे जाके ये लगा दूँगी।
और फिर थोड़ी सी भूख लगने लगी तो मैं अपने फ्रूट्स कट करने लगी, क्योंकि सुबह सुबह कुछ बेकार खाने से बेटर है कुछ हम फ्रूट्स ही खा लेते हैं पहले। अब सिर्फ फ्रूट्स खाने से तो हमारा पेट भरने वाला था नहीं, तो हमने यहाँ पे सैंडविच भी ऑर्डर कर लिया था और साथ में की थी चाय। आपको तो पता ही है चाय के बिना मेरी सुबह हो नहीं पाती है। फाइनली टाइम आ गया था जाने का, पैकिंग वैकिंग सब डन थी, तो हम जल्दी से जाके अपनी कार में सामान शिफ्ट कर रहे थे। और बहुत बुरा लग रहा था यहाँ से जाने में, बट क्या करें, जाना तो पड़ेगा। गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही थी तो सोचा क्यों ना हम अपनी गाड़ी को भी नहला देते हैं। और उसके बाद हम लोग चले गए थे नाश्ता करने। यहाँ पे हमने किया था आलू पराठा और दही। जाने में काफ़ी टाइम लगने वाला है तो पेट पूजा तो करके ही जाना था। और इस सब के साथ मैं अपने प्यारे से रूम को कर रही थी बाय। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना।